नमस्कार। आज मैं फिर से कुछ पहेलियां लेकर आई हूँ, लेकिन आपको याद है पिछली बार की कुछ पहेलियां थी जिनके उत्तर आपको नहीं मिले थे। वे पहेलियां थी निस्बतें, जिन्हें अमीर खुसरो जी ने लिखा है। तो आइए पहले उन निस्बतों को समझें कि उनके उत्तर क्या हैं। तो पहली निस्बत जो मैंने प्रश्न के रूप से आपसे पूछी थी वो है कपड़े और दरिया में क्या निस्बत है, और इसका उत्तर है पाट। पाट माने जैसे कि नदी का जो किनारा होता है उसे पाट कहते हैं, और इसी तरह कपड़े की जो चौड़ाई ऐसे होती है कपड़े का, उसको कहते हैं पाट। अब दूसरी निस्बत थी मकान और पायजामे में क्या निस्बत है, और इसका उत्तर है मोरी। मकान से बाहर जो नाली निकलती है उसे कहते हैं मोरी। और इसी तरह से पजामे का जो नीचे वाला हिस्सा होता है <clears throat> उसको कहते हैं मोरी। तो अब तीसरी निस्बत जो पूछी गई थी आपसे वो था जानवर और बंदूक में क्या निस्बत है, और इसका उत्तर है घोड़ा, क्योंकि एक जानवर का नाम है घोड़ा और दूसरा बंदूक में वो जो हम ऐसे ट्रिगर जिसको बोलते हैं उसको कहते हैं घोड़ा। और अब पहेली थी चौथी, चौथी निस्बत थी बादशाह और मुर्ग में क्या निस्बत है। जो मुर्गा होता है उसकी जो कलगी होती है उसे ताज कहते हैं, और जो बादशाह होता है उसके सिर पर भी ताज होता है। इस तरह से आशा है कि आपको निस्बतें अच्छी लगी होंगी और उसको आप अब समझ पाएंगे। तो चलिए आज जो मैं लेकर आई हूँ वो कुछ और लेकर आई हूँ जिसे कहते हैं अंतर्लपिका। अंतर्लपिका का क्या मतलब है कि उसी पहेली के अंदर उसका उत्तर छिपा होता है। आइए देखते हैं कैसे। चार महीने बहुत चले हैं और महीने थोड़ी, अमीर खुसरो यूं कहे तू बूझ पहेली मोरी। अब उत्तर तो आज मिलेगा नहीं, उत्तर तो अगली बार मिलना है, इसलिए ध्यान रखिए आप क्या चाह रहे हैं। दूसरी पहेली है गोल मटोल और छोटा मोटा, हरदम वह तो जमीन पर लोटा। खुसरो कहे नहीं है झूठा, जो ना बुझे अकल का खोटा।
हम्म, <laughs> तर अगली बार बीसों का सर काट लिया, ना मारा ना खून किया। हम्म ये तो मुझे लग रहा है आप सबको आता है। अगली बार का इंतजार करेंगे। और फिर चौथी है, एक नार करतार बनाई, न वह कुआरी न वह ब्याही, सूहा रंग ही वाको रहे, भाभी भाभी हर कोई कहे। हाँ, ये बहुत ही सुंदर सा एक जीव है, मैं इतना आपको हिंट दे सकती हूँ। तो चलिए इनके बारे में सोचिए और अगली बार आपको इनके उत्तर मिल जाएंगे। आशा है आपको पहेलियां बूझना अच्छा लग रहा है। तब तक के लिए नमस्कार।